मश्रूम करी बनाने के लिए हम लेंगे कुछ मटर बटन मश्रूम जिनको हमने छोटे पीसिज में काट लिया है अब मटर और मश्रूम को गरम पानी में डाल कर थोड़े से नमक के साथ हम बॉयल कर लेंगे 10 मिनिट तक पॉयल हुजाने पर मटर मश्रूम को पानी से अलग करके आप साइद में रख लें अब एक कड़ाई में तेल गरम करेंगे तेल गरम हुजाने पर उसमें हम हींग डालेंगे जीरा और डाइज अनियन्स इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे अनियन जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें हम टोमाटो प्यूरी में लाएंगे अब इस मिक्शर में हम मिलाएंगे नमक अद्रक पेस्ट लेसन पेस्ट लाल मिर्च हल्दी तन्या पाउडर गरम मसाला काली मिर्च पाउडर और इस मिक्शर को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दें मसाला तेल छोड़ दें इसमें हम मिलाएंगे पॉल किये हुए मश्रूम और मटर अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो इसको इसी तरीके से सुखी सबजी भी खा सकते हैं और ग्रेवी बनाना चाहे तो ग्रेवी बनाना के लिए आप एककप इसमें पानी मिला दिजये अपने हिसाब से ग्रेवी सकते हैं गाड़ी चाहिए तो गाड़ी और पतली चाहिए तो पतली अब इसे पांच मिनिट तक हम गैस पर ही छोड़ देंगे तैयार हो जाने पर हम इसमें दालेंगे कसूरी मेथी इसके खुश्बू को बढ़ाएगा और इसे गर्म गर्म सर्फ करेंगे गार्निश करिए मिर्ची और धनिया पत्ते के साथ थैंक यू झालेंगे झालेंगे